हेलो चैंपियंस दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपसे कुछ ऐसी बहुत ही जरूरी बाते शेर करूँगा जिसको अगर आप फॉलो करेंगे तो आप अपने इंग्लिश के बोर्ड की एक्जैम में जो आपके 26 फेबरोरी को होने वाला है उसमें आप 100 on 100 यानि फुल मा हम फॉलो करेंगे तो हमें 100 on 100 मार्क्स मिलेंगे उसका बेसिस क्या है तो उसका बेसिस है आप एक मिनट दीजे मैं आपको दिखाता हूँ मैं इस बेसिस पे बोर्ड हूँ यह देखिए आप लोग अगर ध्यान से देखेंगे इसको पहले मैं जूम कर देता हूँ थोड़ा है तो यह दो यह दो आप लोगों को दिख रहा है अब देखें यह 2023 का क्लास चंथ का रिजल्ट है अब यह देखें पिछले साथ जो क्लास चंथ का रिजल्ट डिक्लेर हुआ था तो आप लोग जानते हों मैं यूटूब पर तुम आंने पिछले 5-6 महेने से शुरू किया है बट् तो उस बेसिस पर मैं आपको बोलूँगा आप विशास कर सकते हैं और हाँ आप कमेंट बॉक्स में जरूर करिएगा कि मैं जो स्टेजी आप से शेर करने जा रहा हूं अभी कि मैंने उस स्टेजी को मैं फॉलो करूँगा आपका जब रिजल्ट आए तो मैं आपके कॉंटाइक्ट में आ सकूँ और आपसे पूछ सकूँ कि जो मैंने स्टेजी शेर की थी आपके लिए कितने यूसफुल थी एक चीज़ आप लोगों को और दिखाना चाहरा था यह देखिए पिछले साल जो सीब्सी बोड ने रिज दिखले करा था वह मैं के महीने ने किया था अब बिसिकली मैं के सेकेंन् डाए थर्ड विक में आप लोगों का भी रिजल्ट आएगा ताकि जब आप लोग कमेंट बोक में कमेंट करेंगे कि हम I will follow this strategy तो रिजल्ट आने के बाद I will contact you through comments only right so that हम बातचीत कर सकें और देख पाएं कि आपके लिए वो strategy कितनी useful थी राइट तो चलिए ये कौन-कौन सी strategy है उसे हम लोग देखते हैं राइट कौन-कौन सी strategy उसे हम लोग देखते हैं तो जैसा कि मैंने बोला कि तीन strategy हम लोग share करेंगे और हाँ strategies share करने से पहले मैं चाहता हूँ एक बार जार आप लोग ध्यान दे यहां पर आप लोग जैसा कि जानते हैं कि जो reading skill है 20 marks का है writing skill भी 20 marks का है और जो language and literature जो है वो भी 40 marks का है हाँ literature से मुझे जादा है कि literature में अगर आप चाहते हैं आपका first flight, first flight में आप जानते हैं pros में 9 chapters है, poem में 10 chapters है उसी तरह footprints without feet में total 9 chapters है लेकिन अगर मैं आपको यह बोलूँ कि आप literature में पूरे 40 on 40 marks पास सकते हैं वो भी बिना सारे chapters को पढ़े यानि कुछ selected chapters को पढ़ करके आप literature में 40 on 40 पास सकते हैं आपको पूरे chapter पढ़ने की ज जरूर करिये अगर ज्यादा मात्रा में ज्यादा नमबर में comments आते हैं तो मैं इस पर एक video बना दूँगा and कम कुछ specific chapters पढ़के आप full mark पास सकते हैं चले आगे बढ़ते हैं now we will try to know we will discuss कि क्या ऐसी बातें करनी है right देखियो आप लोग English में तीन ऐसी mistakes करते हैं जिसकी वज़ा से आप लोगों के marks English में cut जाते हैं यानि क्यों 55 to 60 marks सी मिल पाते हैं out of 100 तो यह तीन major गलतियां हम discuss करेंगे जो आप लोग करते हैं दूसरा हम लोग यह discuss करेंगे कि जो strategy मैं discuss करूँगा उन strategies को discuss करने के बाद जो sample question paper चाहिए होगा जो study material चाहिए होगा उसके लिए आपको कुछ भी खर्च नहीं करना है मैं बताऊंगा आपको free of cost कहां से भी लेगा आप वहां से देख सकते हैं और तीसरी बात आप से discuss करनी थे कि सिबेसी बोर्ड में question paper कैसे बनता है जो आपके लिए जानना जरूर इसलिए प्लीज देहां से सुनिए राइटिंग स्किल में पहली गलती आप लोगों से हो यह हो जाती है कि आप लोग या तो राइटिंग स्किल की प्रैक्टिस नहीं करते हैं और अगर राइटिंग स्किल करते भी हैं तो आपको right format नहीं पता होता है तो cbsc ने इस पिछल पैरग्राफ होता है जो कि पैरग्राफ का ही टाइप होता है लेकिन वह सिंपल पैरग्राफ से बिल्कुल अलग होता है तो उस पर हम देखेंगे देहां दीजिए देखें राइटिंग स्किल में यह question है यह question अगर मैं पूरा पढ़ूंगा तो time आप लोगों का ज्यादा लगेगा मैं यह समझाना चाहरा हूं कि cbsc ने question दिया है और इस question को देने के साथ ही साथ cbsc ने इसका answer भी issue किया है लेटर का तो यहां से आप लेटर राइटिंग का format ले सकते हैं अब एक जो बच्चों के बीच में गलत फ़हमी होते हैं कि cbsc जो है marks नहीं काटती है से ज़्यादा important है इसलिए मैं खुद पढ़ दे रहा हूं organization of ideas के लिए one mark मिलेंगे effective style orderly sequence इस पारग्राफ बिसिकले आप लोग करते क्या हो writing skill में जो भी मन में आया वह भी लिख देते हो नहीं ऐसा नहीं होता है चुद एक और प्रोपर फॉर्मेट होता है प्रोपर बिगनिंग होती है फी की लेवरेशन आप और हाँ आगे हम लोग अगर आप ग्रामर में किसी भी English में इंग्लिश के किसी भी आंसर में अगर आप 2 से ज्यादा grammar और 2 से ज्यादा कि स्पेलिंग रॉंग करते हो यानि ग्रामेटिकल मिस्टेक अगर आपका किसी आंसर में 2 से ज्यादा है या 2 से ज्यादा स्पेलिंग आपकी रॉंग है तो उसके भी नंबर सीवेसी काट लेगी क्योंकि जो इवैलिवेटर होते हैं उनको स्टिक्ट इंस्ट्रक्शन होता है दो या 2 से कम है तो नहीं कड़ेगा 2 से ज्यादा हो गया आपके marks कड जाएंगे अभी आगया वाली स्लाइड में आपको दिखाऊंगा अब आप देख सकते हैं यहां पर देखें क्वेश्चन वहां पर है मैं साइड हो जाता हूं क्वेश्चन आपने पिछली स्लाइड में आपने देख लिया स्क्रीन ले सकते हैं यह लेटर के आंसर की स्क्रीन ले सकते हैं उसके बाद आप खुद सीख सकते है और इसी तरह के धिर सारे question और solution कहां से मिलेंगे free of cost वो भी मैं आपसे आगे आगे आने वाली slide में share करने वाला हूँ चलिए आगे बढ़ते हैं दूसरा question जो आप लोगों का writing skill में आता है वो होता है आपका paragraph का यह देखिए paragraph ठीक है यह analytical paragraph होता है यहाँ पर आप ध्यान दीजिए इस question पर देखिए क्या करा है write and analytical paragraph तो यह simple paragraph से बिल्कुल अलग होता है तो आपको ध्यान देना है हाँ और word limit भी follow करने राइटिंग सिल लिखते हैं आप लोग word limit को follow नहीं करते हो यह भी एक major reason है कि marks करने का तो basically क्या क्या writing skill में क्या क्या साउधानिया बरतनी है proper format follow करना है एक proper beginning होती है फिर elaboration part होता है फिर proper ending होती है grammar की mistake नहीं करनी है right spelling की mistake नहीं करनी है ठीक है तो यह रहा question और इसका भी solution आपको अगली slide में मिल रहा है यह रहा solution तो question आप वहाँ से देख सकते हैं यह जो writing skill का solution paragraph writing का solution आप यहां से देख सकते हैं आप इससे सीख सकते हैं कि cbc किस तरह की के writing skill आपसे expect करती है एक्चुल देखियो होता क्या है मैं बताता हूँ board exam में जब teachers कौन copy check करता है पता है आपके school में जो teachers आपको पढ़ाते हैं वह school में copy check करने जाते हैं लेकिन जब copy check करने जाते हैं तो उनको एक answer sheet sample answer sheet मिलती है जिसको उनको go through करना होता है और उनमें लिखे होए instructions को follow करना पड़ता है जैसे cbc ने यह देखे यह sample answer आपको द cbc की guideline को follow कर रहे हैं उधर जो teacher को जो evaluator होते हैं उनको भी मिलती है sample answer sheet और answer की copy तो आपका match हो जाएगा जारी आप भी cbc के instructions को follow कर रहे हैं और जो evaluator गया है cbc board की copy check करने वो भी follow कर रहे हैं तो आपके marks कटने की possibility बहुत कम हो जाएगी इसलिए को आप जरूर follow करिए च literature में दूसरी गलती करते हो literature में आप लोग क्या करते हो जो भी literature में आप लोग में दो तरह की गलते हैं करते हो पहले तो question को ध्यान से पढ़ना होता है आप लोग क्या करते है question को खूब ध्यान से पढ़ो और समझने की कोशिच करो कि question में पूछ क्या रहे है और दूसरी च देखके चले जाते हो अगर आप समरी केवल चैप्टर की किसी चैप्टर की या पोयम के केवल समरी पढ़के जाओगे या वन शॉट वीडियो देखके जाओगे किसी चैप्टर की तो आपके इंग्लिश में 60-65 मार्क्स आ जाएं इसे जाद आपको नहीं मिलेगा क्योंकि समरी में पूरे चैप्टर की जो स्पेस्फिक्स होते हैं नेम आप प्लेसे नेम आप परसन इसने किसे क्या कहा यह सारी चीजे कवर नहीं हो पाते हैं समरी है ना समरी में तो 60% यह आएगा ना बाकी अगर आप चाहते हैं इंग्लिश में आपके बिसिकली अगर आप 95 प्लस भी चाहते हैं आउट आफ 100 तो आपको क्या करना है आपको हर चैप्टर को NCRT से पढ़ना ही है अप प्लीज उसे पढ़िए अब आपको कहोगे सर आज और चार-पांच फरवरी हो गई है आप तो टाइम ही न में आएगा मतलब लिटेचर सेक्शन में जो आपका पूरा फोटी माक का होता है उसे पूरे चेप्टर पढ़के जाने की जरूत ने कुछ स्पेस्विक चेप्टर से उस पर मैं पूरी वीडियो बना दूगा आप कमेंट बॉक्स में जरूर करिए ठीक है अब आपको करना से ज्याधा हो रहे है या अगर आपकी ग्रामाटल मिस्टेग या स्पेलेंग की मिस्टेग है चूरू से ज्यादा हो रहे तो आपको सिवसी मार्स काट लेगी किसी भी क्तुम में जीक पर था इस ख़ूर आपका 3 marker, इसी तरीके से मैंने 6 marker भी लिया है, यह देखे 6 marker question है, यह B वाले question answer इसमें है, मैं अगर question answer पढ़ूँगा तो बहुत जादा time लग जाएगा, आप लोग चाहिए तो इसका screenshot ले लिजिए, और question पढ़ लिजिए, और CBSC ने कैसा answer लिखा है, इसी तरीका answer आपसे भ को लिखने, कोई भी, एक भी sentence फालतू का नाय लिखना है, एकदम relevant बाते लिखनी है, चले आगे बढ़ते हैं, तो literature में यह जो दो तरह की गलतियां, मैंने आपको बताई हैं, वो नहीं करनी है, क्या गलतियां मैंने बताई, कि कुछ भी नहीं लिख देना है, question पढ़िये इसमें full marks या 90 plus marks भी चाहते हैं, तो समरी पढ़के मत जाएए, समरी पढ़के जाएंगे, आपके ओल 60 to 65 percent marks ही पाएंगे, चले आगे बढ़ते हैं, अब आगे आपना third section reading skill का, जो कि आपका पहला section A होगा, देखिए, आज आज आप जानते हैं कि जो reading skill का section A है, उसमें पू आपके ओल पिछले साल का, यानि 2023 का question paper निकाली है, हाँ, अब याद आ गया कि मने आप से promise किया था कि मैं आपको बताओंगा CBSC के question paper के बारे में कुछ, तो वो important information यह है कि CBSC क्या करती है, हर subject के कम से कम six, कम से कम six, कम से कम six sets, कम से कम six sets of question paper तयार करती है, और हर set का three subset होता है, three subset question paper तयार करती है, यानि एक subject का CBSC total 18 question paper तयार करती है, तो आपको करना क्या है, आपको यह जो मैं बता रहा हूँ, वो reading के लिए, ध्यान दीजिए, यानि reading skill वाला, reading, reading skill वाला, देखे, reading, इसको skill बोलते है, reading skill plus grammar का, reading skill plus grammar का, आपको क्या करना है, 2023, 2023 तब question paper उठाना है, कहां से मिलेगा मैं अभी आपको बताता हूँ, 18 है, लेकिन 18 मत solve करें, आप केवल 10 से 12 भी अगर आप solve कर लोगे न, grammar का, grammar का 10 से 12 और reading skill का, जो आपका question number one or question number two होता है, जो total 20 marks का होता है, अगर आप 10 या 12 से भी solve कर लोगे न, I guarantee you, कि आपको English में 90 plus minimum पाने से कोई नहीं रूप पाएगा, ये 15 सालों का मेरा तजरूरबा बोल रहा है, तो दोस्तों, comment box में comment जरूर करिए, कि I will follow it, and I wish you best of luck for your board exam, आज के लिए इतना ही, thank you so much.